सव साल पहले जब पक्के घर नहीं कच्चे घर गुआ करते थे कोरोना जैसे की एक महामारी फैल गई पतलू छोटा था और अकेले घर में रहता था बाहर महामारी फैली थी तो लोग डर के मारे घर से बाहर नहीं निकल रहे थे इसी वजह से पतलू भी घर के बाहर नहीं निकलता जब महामारी खत्म हुई लोगों ने घर से बाहर निकलना शुरू किया कई दिन बीट गए लेकिन पतलू के मन से महामारी का डर नहीं निकला, वह घर में ही रहता, बाहर नहीं निकलता, एक दिन सुबह चार बजे, पतलू के घर एक आदमी आया, उसने दर्वाजा खखटाया और आवाज लगाई, इतनी सुबह काउन आया है, पतलू दर्वाजा खोलता है, आदमी पतलू से कहता है, पतलू गाउं के बाहर एक बाबा जी आये है, उन्होंने मुझे तुम्हारे पास भेजा है, बाबा जी ने कहा है कि पतलू को मेरे पास लिवा लाना, पर क्यों? पता नहीं, पतलू आदमी से कहता है, ठीक है, तुम जाओ, मैं थोड़ लगता है थोड़ी देर में वह बाबा जी के पास पहुंच जाता है बाबा पतलू को देखते हैं बाबा जी कहते हैं मेरे पास एक छोटा बच्चा है मैं उसको तुमको देना चाहता हूँ पतलू घर में अकेले रहता था उसके साथ कोई खेलने वाला भी नहीं था इसलिए वह यह सुनकर बहुत खुश हो जाता है पतलू बाबा जी से कहता है ठीक है बाबा मैं उसको अपने साथ अपने घर लिवा जाऊंगा बाबा कहते हैं इसलिए मैंने तुमको यहां बुलाया है लेकिन मुझे तुम्हारी बुद्धी के उपर सक है अगर तुम मेरी पहली का जवाब दे देते हो तो मैं तुमको वह बच्चा दे दूगा बाबा जी पहली पूँचते हैं एक बार पांच लोग दुकान पहुचते हैं दुकांदार उन्हें तीन अमुरूद देता है अमुरूद लेकर अब पांचों सूचते हैं कि हम सभी को बहुत भूँख लगी है अमुरूद को बराबर बराबर पांच लोगों में कैसे बाटा जाए पतलू थोड़ी देर सूचता है आपके पास 20 सेकंड है आप भी एंसर सूचिए पतलू जवाब देता है हर एक अमुरूद के पांच टुकड़े किये जाएंगे यानी तीन अमुरूद के 15 टुकड़े हो जाएंगे फिर उन पांचों में से तीन तीन टुकड़े बाट दिए जाएंगे आपको एंसर समझ में आया अगर नहीं आया हो तो दोबारा देख पतलू का जवाब सही होता है, इसलिए बाबा पतलू को बच्चा दे देते हैं, पतलू बच्चे को अपने साथ लिवा जाता है, कुछ साल बाद वही बच्चा बड़ा हो जाता है, और उसी बच्चे का नाम मोटू पड़ता है, अभी जाना नहीं, इसको ध्यान से देखो, तुम जादू देखोगे, चलो तुम्हारे पास दस सिकिंड है, तुम में से बहुत लोगों ने गलत अंसर बताया होगा, यह देखो, देखो मैजिक,